नमस्कार आज का ये टॉपिक अगनी बीर पर हैं भारत सरकार ने कुशलता दक्षता परिपूर्णता सभी तरह के स्कील में माहिर अपने बच्चों को त्यार करने का जो योजना बनाया है उसी योजना का नाम उसने अगनी बीर रखा अगनी बीर के सेवा चार बरस के लिए फोज में होती अब देखिए अब जो समाचार आ रहा है अगनी बीर के लिए 120 नमबर का पाठ करम होगा जिसमें साठ नमबर इगनु परिच्छा लेगा और साठ नमबर फोज परिच्छा लेगा क्या बात है साठ नमबर का परिच्छा इगनु लेगा और साठ नमबर का परिच्छा फोज जहां परबो हैं और उसके बाद उनको उपाधी विस्विद्याले के द्वारा मिल आप देखिए कि इगनु से भारत सरकार का इनसे समझाता हो गया अब यह बैचलर आप आर्ट्स यह आर्ट्स भी परहेंगे पर्येटन प्रवंधन परहेंगे इसकील विभीन तरहों का उद्योग में काम करने में जो विभीन तरह का उद्योग है जो आज तकनीकी विकास में से जो आगे बर रहा है इसके पहले एक विडियो हमने बनाया है जिससमें बरनन किया है कि आने वाला हर तसर्स में पूरा एसकील चिंज हो जाएगा रोजगार पदल जाएगा इसलिए इसकील उसके ऊपर भी ध्यान रखा गया है कि जो नया एसकील आ रहा है उसके बारे में इन नौजवान अगनी वीरों को जनकारी दिया जाए उनको विसाइटी उपादी दिया और उसके बाद पांचवां वो बीएसी एक तरह का साइंस से भी वो उनका बीएसी हो जाएगा यानि एक एक सोबीस नंबर का पाठ करम अगनी वीरों को चार बरस के लिए होगा यानि एक तरह से जब वो सेवा से अवकास प्रस्थान करते हैं तो वो ग्रेजुएट होंगे यानि असनातक होंगे धन्यवाद